हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल स्टडी ज्ञान पे। तो जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये यहाँ पर बीए फ़र्स्ट ईयर 2023 में यहाँ पर ये पेपर कराया गया था जनरल हिंदी यानी सामान्य हिंदी का। ये किस यूनिवर्सिटी का अभी हम आपको बताएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप सबको पता है कि आपके फ़र्स्ट ईयर में चार compulsory paper कराए जाते हैं, general Hindi, general English, computer application और साथ में इन्वायरमेंटल स्टडीज़। तो कल एक यूनिवर्सिटी में जनरल जनरल हिंदी और जनरल इंग्लिश दोनों को compulsory paper कराया गया था एक ही साथ। तो आज हम यहाँ पर जो जनरल हिंदी वाला पेपर है इसके आंसर की आपको बताने वाले हैं। और ये नॉन कॉलेज कैंडिडेट का यहाँ पर ये पेपर है। तो ये सबसे पहले हम बताते हैं ये किस यूनिवर्सिटी का है। तो ये यूनिवर्सिटी ऑफ कोटा यानी कोटा विश्वविद्यालय का ये पेपर है जो कि कल करवाया गया था। कल रेगुलर वालों के भी पेपर कराए गए थे और नॉन कॉलेज वाले स्टूडेंट्स का भी यहाँ पर पेपर कराया गया था। उनकी जो पेपर है अलग अलग शिफ्ट में कराए गए थे। रेगुलर वाले स्टूडेंट्स का अलग शिफ्ट में अलग पेपर आया था और नॉन कॉलेज वाले स्टूडेंट्स का अलग शिफ्ट में अलग पेपर आया था। जो नॉन कॉलेज स्टूडेंट्स है उनके दो शिफ्ट में पेपर कराए गए थे, आधे आधे भी यहाँ पर अलग शिफ्ट में करवाए गए थे उनके पेपर, और रेगुलर वालों का एक ही शिफ्ट में यहाँ पर सभी रेगुलर वालों का एक ही शिफ्ट में पेपर करा दिया गया था। तो यहाँ पर ये जो पेपर ये नॉन कॉलेज वाले स्टूडेंट्स का यहाँ पर पेपर, इस बात का ध्यान रखिएगा। अगर आप जो रेगुलर वाले स्टूडेंट्स हैं उनको भी यहाँ पर आंसर की चाहिए तो आप अपना जो पूरा पेपर है उसकी जो ये फोटो है वो आप हमारे जो टेलीग्राम चैनल है ASG Study Discuss के नाम से, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। या आप इस, इस टेलीग्राम पे सर्च करके भी यहाँ पर इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा और वहाँ पर आपको इसकी जो पीडीएफ है या फ़ोटो आपको वहाँ पर भेज देनी, जो भी रेगुलर वाले स्टूडेंट्स अगर उनको भी आंसर की चाहिए। और ये नॉन कॉलेज स्टूडेंट्स की ये शायद फ़र्स्ट शिफ्ट की यहाँ पर ये आज का पेपर होने वाला है। अगर सेकंड शिफ्ट के स्टूडेंट्स भी यहाँ पर आंसर की चाहते हैं तो आप भी यहाँ पर अपना पेपर वहाँ पर भेज दीजिएगा, ठीक है। और वैसे ही आपको अगर जनरल हिंदी का जो जनरल इंग्लिश का जो पेपर है, अगर जनरल इंग्लिश के पेपर की भी आपको आंसर की चाहिए तो जनरल इंग्लिश के पेपर की फ़ोटो भी आप वहाँ पर भेज दीजिएगा, हम आंसर की आपके लिए बना देंगे, ठीक है। और जो भी अलग यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स इस वीडियो को देख रहे हैं, जो कि जिनके अभी पेपर नहीं हुए, तो ये वीडियो आपके लिए भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, क्योंकि ये क्वेश्चन आपके लिए भी इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, ठीक है। तो आइए आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। और जो भी स्टूडेंट्स इस चैनल पर नहीं, इसे सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको हमेशा यूनिवर्सिटी से रिलेटेड स्टडी मटेरियल आपको प्रोवाइड करवाया जाता है। तो आइए आज का वीडियो हम शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बता देते हैं इस यहाँ पर इस पेपर में कितने क्वेश्चन आए थे। तो यहाँ पर पचास क्वेश्चन इस पेपर में पूछे गए थे। पचास क्वेश्चन जनरल हिंदी के पूछे गए थे और पचास क्वेश्चन जनरल इंग्लिश के पूछे गए थे। यहाँ पर कोटा यूनिवर्सिटी में एक साथ ही ये दोनों पेपर कराए गए थे। आज के अलावा हम यहाँ पर जनरल हिंदी के पेपर पे यहाँ पर बात करने वाले पचास क्वेश्चन पे। और एक क्वेश्चन कितने नंबर का यहाँ पर दो नंबर का था। इस हिसाब से पचास क्वेश्चन सौ नंबर के हो जाते हैं। तो जैसा कि यहाँ पर आप फर्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, जो कि क्या है कि नर हो ना निराश करो मन को किस प्रकार की साहित्यिक रचना है। तो यहाँ पर आपके जो पचास क्वेश्चन है उस पचास में से आधे यानी लगभग पच्चीस क्वेश्चन है वो आपके गद्य और पद भाग में से पूछे गए थे, और बाकी के जो पच्चीस क्वेश्चन है वो आपके ग्रामर यानी व्याकरण टॉपिक्स में से पूछे गए थे। तो आपको स्टार्टिंग के जो पच्चीस क्वेश्चन देखने को मिले वो आपके किसमें से थे? गद और पद भाग में से यहाँ पर देखने को होगी। तो बताइए इसका आंसर क्या होगा? तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाता है, आशावादी उद्बोधन गीत। ठीक है, उसके बाद सेकंड क्वेश्चन है कि सिंधु सा विस्तृत और अथा ए निवासित का उत्साह, इस पंक्ति में निवासित शब्द किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? तो ये काफ़ी सिंपल है, डी राम यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सवा सवा लाख एक एक को चढ़ाऊंगा, ये संकल्प जागो फिर एक बार कविता में किसने कहा है? तो यहाँ पर इसका आंसर बताइए, तो इसका करेक्ट आंसर आपके सी हो जाएगा, गुरु गोविंद सिंह। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्थ है कि मरघट में साज रही टू दिल्ली केसर श्रृंगार उपयुक्त पंक्ति में किस कविता की है? तो यहाँ पर आपके बी दिल्ली यहाँ पर चैप्टर्स में से ये होता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है कि कौन से कवि घर बनाकर नहीं रहना चाहते, वह तो साधुओं के समान फक्कड़ जीवन जीने के पक्ष में है। तो इसका आंसर बताइए, तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, बालकृष्ण शर्मा नवीन। और हम आपको जितने भी क्वेश्चंस बता रहे हैं सारे क्वेश्चंस आपके बिल्कुल करेक्ट होने वाले हैं और यहाँ पर आपको अपने आंसर भी मैच कर लेने हैं कि आपके पचास में से कितने क्वेश्चंस आपके सही गए। तो सभी स्टूडेंट्स को लास्ट में इस वीडियो में कमेंट करके जरूर बताना है। ओके, उसका नेक्स्ट है कानपुर के नाना की मुँह बोली बहन छबीली थी, उपयुक्त पंक्ति में छबीली किसके लिए उपयुक्त किया है? तो ये तो काफ़ी सिंपल क्वेश्चन था, तो उसका करेक्ट आंसर डी लक्ष्मीबाई हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर सेवन थी कि गीत फरोश कविता में कवि गीत बेचने के लिए क्यों जाता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर आपके क्या हो जाएगा, सी विवशतावश यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। फिर नेक्स्ट है बादल को घिरते देखा कविता में कवि ने किस पर्वत श्रृंखला का वर्णन किया है? तो इसका करेक्ट आंसर आपके बी हो जाएगा, हिमालय पर्वत के लिए। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइन्थ है कि शत्रु हट गए लेकिन उसकी उन, उनकी चाहे का डर है, इस पंक्ति में शत्रु से क्या तात्पर्य है? तो इसका आंसर बताइए, तो इसका करेक्ट आंसर आपके डी हो जाएगा, आतंकवादी। ओके, उसके बाद क्वेश्चन नंबर यहाँ पर टेन देखिएगा, मैं हार नहीं मानूंगा कविता के लेखक कौन है? तो ये क्वेश्चन आप देखिए, जब मैंने यूनिवर्सिटी ऑफ कोटा के जब बीएससी वाले पेपर के आंसर की बताई थी तो उसमें भी आप देखिएगा ये क्वेश्चन वहाँ पर भी पूछा गया था कि मैं हार नहीं मानूंगा कविता के लेखक कौन थे, और यहाँ पर भी ये बीए के पेपर में पूछा गया था, इसका करेक्ट आंसर डी है, श्री अटल बिहारी वाजपेयी। उसके बाद क्वेश्चन नंबर इलेवन थे कि रघुराज सिंह हाड़ा मुख्यतः किसकी बोली की कवि है? तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, हाड़ौती, क्योंकि रघुराज सिंह हाड़ा कहाँ के रहने वाले थे? झालावाड़ से थे, तो उनकी कौन सी यहाँ पर बोली थी, यहाँ पर हाड़ौती की बोली थी। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिएगा ट्वेल्थ वाला, हुई वीरता की वैभव के साथ संगाई झांसी में, इस पंक्ति में वैभव शब्द किसके लिए प्रयुक्त हुआ है? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ का करेक्ट आंसर आपके डी हो जाएगा, झांसी के राजा के लिए। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि अस्थि युग का मेरा इतिहास में अस्थियों का दान किस ऋषि ने कहा है? तो इसका करेक्ट आंसर आपके बी हो जाएगा, महर्षि दधीचि ने। ठीक है, तो बीस का करेक्ट आंसर। फिर क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि नाखून क्यों बढ़ते हैं, लेखक के अनुसार नाखून का बढ़ना मनुष्य के भीतर की कौन सी निशानी दर्शाता है? तो इसका फोर्टीन का आंसर बताइए, तो इसका करेक्ट आंसर आपके सी यहाँ पर हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन है कि राष्ट्र के स्वरूप निर्माण के लिए भूमि व जन के अतिरिक्त किसकी आवश्यकता होती है? इसका आंसर बताइए, तो इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा, संस्कृति। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फिफ्टी सिक्सटीन है कि गेहूँ और गुलाब किसके प्रतीक है? तो इसका आंसर बताइए, तो इसका करेक्ट आंसर आपके डी हो जाएगा, भूख और विलास। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिएगा सेवनटीन है कि भवानी शंकरो वंदे निबंध में आत्मिक मानसिक निवासन का लेखक में क्या उपचार बताया है?
तो सेवनटीन का आंसर बताइए तो उसका करेक्ट आंसर भी हो जाएगा श्रद्धा और विश्वास। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखिएगा, एटीन वाला क्वेश्चन है कि बड़े घर की बेटी कहानी की रचयिता कौन है? तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा प्रेमचंद। उसके बाद क्वेश्चन नंबर नाइनटीन आता है कि अदम्य जीवन में लेखक ने बंगाल के अकालग्रस्त गाँव का चित्रण किया है। तो नाइनटीन का आंसर बताइए तो उसका करेक्ट आंसर आपके ए हो जाएगा कलकत्ता, यानी बंगाल में हुआ था तो यहाँ पर कलकत्ता इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है कि पुस्तक रचना रचना के रचनाकार कौन है? तो ट्वेंटी का आंसर बताइए तो उसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा आपके राम कुमार वर्मा। ओके, उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन देखिएगा कि राजेंद्र बाबू की गांधी जी से भेंट किस आंदोलन के समय हुई थी? तो उसका बिल्कुल सिंपल आंसर है सी हो जाएगा चंपारण आंदोलन। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू देखिएगा कि महाराजपुर से ग्वारीघाट रचना में मजदूर किन पौधों को लिपस्टिक के पौधे कहकर संबोधित करते थे? तो इसका करेक्ट आंसर आपके सी हो जाएगा यहाँ पर। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है कि महादेवी द्वारा रचित भक्ति साहित्य की कौन सी विधा है? तो ट्वेंटी थ्री का आंसर बताइए। तो इसका जो करेक्ट आंसर आपके बी हो जाएगा यहाँ पर संस्मरण। ओके, उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर है कि हिंदी हमारी मातृभाषा है में लेखक की पीड़ा क्या है? तो ट्वेंटी फोर का आंसर बताइए तो इसका करेक्ट आंसर आपके क्या हो जाएगा यहाँ पर सी हो जाएगा अशुद्ध लेखन की। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव है कि हिंदी हमारी मातृभाषा इस निबंध में लेखक किस शब्द को शुद्ध करवाना चाहता है? तो इसका करेक्ट आंसर आपके सी हो जाएगा कीर्ति नगर को शुद्ध करवाना चाहता है। तो यहाँ पर ये आपके पच्चीस क्वेश्चन कैसे थे, गद्य और पद के यहाँ पर क्वेश्चन थे। अब बात करते हैं हम यहाँ पर व्याकरण टॉपिक की। तो यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन देखिएगा जो थोड़ा दिखाई नहीं दे रहा होगा तभी हम बता देते हैं। यहाँ पर ये लिखा हुआ है यहाँ पर आपके परागानुकूल, क्या है यहाँ पर ये परागानुकूल लिखा हुआ है यहाँ पर। तो परागानुकूल में आपसे पूछा गया है कि इसका संधि विच्छेद क्या होगा, तो इसका करेक्ट आंसर कि यहाँ पर सी हो जाएगा पराग प्लस अनुकूल। क्या हो जाएगा यहाँ पर पराग प्लस अनुकूल, जो कि क्या बन जाएगा परागानुकूल बन जाएगा। उसमें कौन सी संधि है? तो दीर्घ संधि है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है कि नीलकंठ नीला है, कंठ जिसका अर्थात क्या होता है? तो आप सबको पता है कि इसका अर्थात क्या होता है, शिव जी यहाँ पर होता है, जिनका नीलकंठ किनका है यहाँ पर शिव जी का, तो यहाँ पर सी इसका करेक्ट आंसर। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है चतुर्भुज में कौन सा समास है। अब ज़्यादातर स्टूडेंट्स ने यहाँ पर दीर्घ समास कर दिया होगा, लेकिन ये गलत होगा क्योंकि यहाँ पर ज़्यादातर स्टूडेंट्स क्या सोचते हैं कि यहाँ पर चतुर लिखा है यानी संख्या दे रखी है तो यहाँ पर दीर्घ समास होगा, ऐसा नहीं है। यहाँ पर आप देखेंगे दीर्घ समास की कंडीशन यही होती है, लेकिन यहाँ पर आपको एक समास और पता होगा बहुव्रीहि समास। बहुव्रीहि समास क्या कहता है, जिसका एक अन्य यहाँ पर आपका अर्थ निकल जाता है, तो यहाँ पर अन्य अर्थ क्या होता है प्रधान होता है। तो चतुर्भुज, चतुर्भुज किन्हें कहा जाता है, ब्रह्मा जी को कहा जाता है। तो ऐसी कंडीशन में यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर क्या होगा, यहाँ पर डी बहुव्रीहि समास हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन है कि यथाशक्ति में कौन सा समास है। तो ऐसे क्वेश्चन हमने कई सारे करा रखे हैं। आप सभी स्टूडेंट्स को पता ही है कि हमने जो जनरल हिंदी के लिए जो आपके व्याकरण टॉपिक है, जितने भी व्याकरण टॉपिक्स यहाँ पर पूछे जाते हैं, तो सभी व्याकरण टॉपिक्स के ऊपर हमने एक सीरीज बनाई थी जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट हुई होगी। और पहले भी जब मैंने बीएससी के पेपर में काफ़ी वो पेपर देखने को मिले थे, काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट्स को लाभ हुआ था। और यहाँ पर भी हमने देखा है कि बीए के पेपर में भी काफ़ी यहाँ पर क्वेश्चन हमारी उस सीरीज में पूछे गए और काफ़ी अच्छे यहाँ पर आपको क्वेश्चन अच्छी तरह से आ भी गए होंगे। ठीक है, तो जो जनरल हिंदी के लिए हमने यहाँ पर एक सीरीज बना रखी है व्याकरण टॉपिक से, अगर जिन स्टूडेंट्स का भी पेपर होना बाकी तो आप वो सीरीज़ पूरी देख सकते हैं, उसका वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, प्लेलिस्ट बना रखी है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन क्या है, यथाशक्ति में कौन सा समास है? तो बिल्कुल सिंपल है, इसमें अवयवी भाव समास, ए इसका करेक्ट आंसर। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी है कि किस शब्द में अति उपसर्ग का प्रयोग हुआ है? तो यहाँ पर आप देखेंगे अत्यधिक में भी हुआ है, क्योंकि अति प्लस अधिक क्या बन गया, अत्यधिक बन गया। अति आवश्यक में बना है, अति प्लस आवश्यक, इसमें आ रहा है अतिरिक्त में तो साफ दिख ही रहा है, लेकिन अतीत में यहाँ पर नहीं है, तो इसका ए इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी वन है कि अच्छे पुत्र के लिए बनने वाला शब्द किस उपसर्ग से होता है? तो अच्छे पुत्र के लिए यहाँ पर कौन सा शब्द होता है, सुपुत्र कहते हैं उन्हें। क्या कहा जाता है, सुपुत्र कहा जाता है। और इसका उपसर्ग क्या है, सु दे रखा है, तो यहाँ पर इसका बी इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी टू देखिएगा कि पढ़ाई में कौन सा पढ़ते हैं, तो बिल्कुल ही सिंपल है, इसमें सी यहाँ पर आई पढ़ते हो जाता है। फिर क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री है कि सर सराट में कौन सा पढ़ते हैं, तो ये भी काफ़ी सिंपल है, बी आर्ट हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर है कि आधुनिक का विलोम शब्द क्या होगा, ये भी काफ़ी सिंपल है, सी प्राचीन हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव देखिएगा कि कृतज्ञ का विलोम शब्द क्या होता है। कृतज्ञ मतलब क्या होता है, उपकार मानने वाला, तो यहाँ पर इसका विलोम क्या होगा, उपकार नहीं मानने वाला, तो वो क्या होता है, बी कृतज्ञ उसे कहा जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है कि गंगा का पर्यायवाची नहीं है, तो इसका आंसर बताइए। तो यहाँ पर गंगा का पर्यायवाची वो देवनदी भी होता है, भागीरथी भी होता है, जाह्नवी भी होता है, लेकिन कालंदी नहीं होता है, तो इसका बी इसका करेक्ट आंसर यहाँ पर थर्टी सिक्स का आपका हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन देखिएगा कि चंद्रमा का पर्यायवाची नहीं है, तो चंद्रमा का शशि भी पर्यायवाची होता है, राकेश भी होता है, मयंक भी होता है, लेकिन मदन नहीं होता है, तो डी इसका करेक्ट आंसर थर्टी सेवन का हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी एट देखिएगा कि यहाँ पर आपके चार वाक्य लिखे हुए हैं, इनमें से सबसे शुद्ध वाक्य कौन सा है, तो जहाँ तक हमारा मानना है इसमें सबसे शुद्ध वाक्य कौन सा होगा, डी वाला आपका हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन देखिएगा कि निम्नलिखित में से शुद्ध शब्द कौन सा है, तो यहाँ पर आप देखिएगा कि उज्ज्वल में यहाँ पर उज्ज्वल आप सबको पता है कि आधा जा आता है, दोनों में ही आधा जा आता है, और पूजने में हम बात करें तो इसमें यह नहीं आता, इसमें इस प्रकार से लिखा जाता है। पूजने का जो करेक्ट वर्ड होता है वो इस प्रकार लिखा जाता है, ये सही शब्द होता है। उज्ज्वल मैंने आपको बताया था इसमें दोनों ही जा किससे होते हैं, आधे होते हैं, ये भी नहीं होएगा। इसमें आध्यात्मिक लिखा हुआ है जबकि ये होता है आध्यात्मिक होता है इसका, ठीक है, तो ये तीनों ही गलत है, लेकिन सबसे शुद्ध शब्द कौन सा है इसमें, ए होगा आदित्य। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी है कि अपने हाथ से लिखा हुआ जीवन चित्र बोधक के लिए क्या उपयुक्त होगा, तो इसका जो करेक्ट आंसर हमें देखने को मिल रहा है वो होगा आपका बी आत्मकथा। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन है कि जो कम बोलता है उसे क्या कहा जाता है, अल्पभाषी कहा जाता है बी, और ये मैंने कई बार आपको बता भी रखा है। उसके बाद अंगूठा दिखाने का मुहावरे का अर्थ क्या होगा, तो इसका जो करेक्ट आंसर देखने को मिल रहा है वह होगा बी, देने से मना करना। ओके, उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री है कि तुरंग और तरंग का अर्थ देने वाला सही शब्द युग्म कौन सा होगा, तो फोर्टी थ्री का करेक्ट आंसर क्या है, तो यहाँ पर इसका करेक्ट आंसर बी होगा घोड़ा और लहर। तुरंग का अर्थ क्या हो जाता है घोड़ा, और तरंग का क्या हो जाता है लहर हो जाता है। ओके, उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर है कि अस्थि का तद्भव शब्द कौन सा होगा, तो इसका करेक्ट आंसर आपके सी हो जाएगा हाथी। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव है कि तिनका का तत्सम शब्द क्या होगा, तो इसका करेक्ट आंसर सी होगा तृण। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी सिक्स है कि काउंसिल का हिंदी अर्थ क्या होगा, तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा परिषद हो जाता है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन आता है कि योगी का विलोम शब्द क्या होगा, तो इसका आंसर बताइए। तो फोर्टी सेवन का जो करेक्ट आंसर वो होता है यहाँ पर डी भोगी यहाँ पर हो जाएगा।
उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट है कि पानी पानी होना मुहावरे का अर्थ क्या है, तो ये तो बिल्कुल सिंपल है, इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, शर्मिंदा होना। उसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर्टी नाइन की औध का पारिभाषिक शब्द क्या है, तो ये भी काफ़ी सिंपल है, बी शपथ हो जाता है। और लास्ट आज का क्वेश्चन है, यहाँ पर आपको पहचाना है कि शुद्ध शब्द कौन सा है, यानी श्रीमती सही तरीके से किस प्रकार लिखा जाता है, तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, श्रीमती इस प्रकार से लिखा जाता है। यहाँ पर आज के पचास क्वेश्चन थे जिसमें गद्य पद और साथ में व्याकरण के पचास क्वेश्चन यहाँ पर पूछे गए थे। तो आपको कमेंट करके सभी स्टूडेंट्स को जरूर बताना है कि आपके पचास में से कितने क्वेश्चन आपके सही गए। सभी जिन भी स्टूडेंट्स ने प्रैक्टिस के लिए इस वीडियो को देखा है उनको भी कमेंट करना है, और जिसने Answer key के लिए देखा है, जिनका पेपर हो गया था और उनको Answer key मिलानी थी, तो सभी स्टूडेंट्स को कमेंट करके जरूर बताना है कि आपके पचास में से कितने क्वेश्चन सही गए, चाहे यहाँ पर कम गए हो चाहे ज़्यादा सही गए हो, लेकिन सभी स्टूडेंट को कमेंट जरूर करना है। और आज का वीडियो आपको किस लगा सभी स्टूडेंट्स को कमेंट जरूर करना है और इस वीडियो को लाइक करना ना भूलें। और अगर आपको जो रेगुलर वाले स्टूडेंट्स है यूनिवर्सिटी ऑफ कोटा के जो बी ए फ़र्स्ट ईयर का जिनका कल पेपर हुआ था, अगर आपको भी Answer key चाहिए आपके पेपर की, तो आप जो इसकी पीडीएफ है पूरे आपके जो पेपर की फ़ोटो या पीडीएफ आप बना के हमारे TELEGRAM CHANNEL पे आप भेज दीजिएगा, या आप हमारे जो INSTAGRAM आईडी पे भी हमें डीएम कर सकते हैं, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। और अगर आपको जनरल इंग्लिश के पेपर की भी चाहिए Answer key, तो आप वहाँ पर हमें पीडीएफ या फोटो भेज दीजिएगा, ठीक है।
तो मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, सीखते रहिए।